एक और दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना भ्रष्टाचार को जड़ से खत्म करने के लिए प्रयासरत है। इस दिशा में उन्होंने महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए चार एसडीएम, दो एडीएम, एक सब रजिस्ट्रार, छह निगम अधिकारियों को भ्रष्टाचार के आरोप में निलंबित कर दिया है। वहां दूसरी ओर कमालपुर निगम वार्ड स्थित सिविल लाइन जोन बिल्डिंग विभाग के अधिकारियों द्वारा जमकर भ्रष्टाचार किया जा रहा है। कमालपुर निगम वार्ड में तैनात जूनियर इंजीनियर ने अवैध निर्माणों को संरक्षण प्रदान किया हुआ है। इसीलिए कमालपुर वार्ड के अनेक स्थानों पर पांच पांच मंजिला विशालकाय इमारतों का निर्माण हो रहा है। यही हालत बुराड़ी नगर निगम वार्ड में बने हुए हैं। बाबा कॉलोनी ए ब्लॉक स्थित खसरा नंबर 680, 681, 682 पर बड़ी बड़ी अवैध इमारतें बनाई जा रही है। इन इमारतों के निर्माण से पूर्व बिल्डिंग के नक्शे भी पास नहीं करवाए गए हैं। चौहान बिल्डर द्वारा निर्माणाधीन इमारतों को निगम ने खानापूर्ति करते हुए तोड़फोड़ की कार्रवाई की थी, लेकिन चौहान बिल्डर ने यहां पर दोबारा से अवैध निर्माण शुरू कर दिया है। ठीक इसी तरह खसरा नंबर तीन सौ इक्यासी पर सहगल बिल्डर द्वारा 300 के प्लाट पर अवैध इमारत का निर्माण किया जा रहा है। इस इमारत को तोड़ने के लिए भी नगर निगम ने कार्रवाई की, परंतु यह कार्रवाई भी खानापूर्ति साबित हुई। इकतालीस फुटा तोमर कॉलोनी रोड पर स्थित खसरा नंबर 710 और 713, 714 पर भी निर्माणाधीन अवैध इमारतों के निर्माण से पूर्व नगर निगम से नक्शे पास नहीं करवाए गए हैं। संभावित खसरा नंबर 707 पर भी अवैध इमारत के निर्माण को रोकने के लिए नगर निगम के अधिकारी गंभीर नहीं हैं। बुराड़ी मुख्य मार्ग पर भी कई ऐसी इमारतों का निर्माण चल रहा है, जिन्हें नगर निगम द्वारा मंजूरी नहीं दी गई है। दिल्ली नगर निगम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के तहत लाल डोरा और एक्सटेंशन लाल डोरा ग्रामीण आबादी पर निर्माण करने के लिए नक्शे मंजूर करवाना बेहद जरूरी होता है, परंतु स्थानीय निगम अधिकारियों एवं बिल्डरों की सांठगांठ के सामने सभी नियमों को ताक पर रखा गया है। निगम बिल्डिंग विभाग के अधिकारी कंठ तक भ्रष्टाचार में लिप्त है, इसीलिए उपराज्यपाल को कमालपुर वार्ड में भी सतर्कता विभाग से जांच करवानी चाहिए।